कोई कहता है जल्दी उठो, कोई कहता है जल्दी तो शैतान का घर होती है, कि दिनचर्या तो बस एक पहलू है अनुशासन का, इसकी तो हर जगह हर क्षण अपनी ही एक सूरत होती है। जीवन में अनुशासन कितना जरूरी है ये तो हमें बचपन से ही सिखाया जाता है, पर अनुशासन की असली परिभाषा से हमें कभी ही रूबरू कराया जाता है। तहजीब में तो कभी इंतजार में अनुशासन की प्रतिमा तो हर जगह विराजमान होती है, पर देखना इसे केवल वक्त के दायरे में, ये गलती हमसे न जाने कितनी अनगिनत बार होती है। अनुशासन कोई चाबुक लिए खड़ा जल्लाद या कोई जेल नहीं होती, ये तो वो फूल पत्तियों वाली लगाम है जिससे सुंदर इस जहां में कोई बेल नहीं होती। अनुशासन व्यवहार में होता है जो सब कुछ खोकर भी अपना आपा नहीं खोता। ये तो वो उम्मीदवार है जो सारी उम्मीद खोकर भी अपनी उम्मीद नहीं खोता। इसका इश्क कठोर और दोस्ती बड़ी मजेदार होती है। अनुशासन ले आओ अगर अपनी चाल में तो हर एक कदम की गूंज बड़ी जोरदार होती है। खाने पीने के अनुशासन का अभ्यास सबसे असरदार होता है। ज्यादा खाना तो असुर की निशानी है, जरूरत के लिए खाने वाला ही तो साधु का अवतार होता है। अगर जीभ का स्वाद हाथ में ना हो तो पेट पेट नहीं रहता, कुआं बन जाता है। फिर अनुशासित हो चाहे कितनी भी कसरत, शरीर अपने आपे से बाहर हो जाता है। अनुशासन लगे विचार में तो पाओगे कि हमारा कितना बड़ा भाग सोच का बेकार होता है। व्यर्थ ही जाता है समय किसी की बुराई सुनने में, किसी की बड़ाई करते जाना भी बड़ा ही सस्ता अलंकार होता है। अनुशासन दिशा देता है सोच को, उसको एक निर्धारित गति देता है। पीछे रह चुके कुछ कार्य याद दिलाता है, उनको पूरा करने की मति देता है। भाव में, इरादों में, कभी कभी तो इशारों में पाओगे कि मौजूद है अनुशासन हर जगह, सुई से लेकर तलवारों में। किसी किसी क्षेत्र में नहीं, इसको तो पूर्ण रूप से अपने जीवन में शामिल करो। देखकर उस रब के अनुशासन को हर बार हर नजारे में खुद को उसके काबिल करो।